Hello everyone, welcome back to my channel. I hope you all are well and hope you all are learning well. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे motivation की इंस्टिंक्ट थ्योरी के बारे में या मूल प्रवृत्ति के सिद्धांत के बारे में, जिसे कि विलियम मैकडूगल ने दिया था। इस बात की मैं गारंटी लेती हूँ कि अगर इस पूरी क्लास को आपने एक बार ध्यान से देख लिया तो दोबारा इस थ्योरी को पढ़ने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि कुछ इसी तरीके से आज हम इस थ्योरी को पढ़ने वाले हैं या एक तरीके से आप समझ लीजिए कि याद करने वाले हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम समझने की कोशिश करेंगे कि इंस्टिंक्ट या मूल प्रवृत्ति आखिर है क्या और psychology में या मनोविज्ञान में इसकी बात किसने कही है और इसका जनक किसको माना जाता है, ये इन सब बातों के बारे में हम डिस्कशन करेंगे। ओके, तो इंस्टिंक्ट या मूल प्रवृत्ति की अगर हम बात करें तो ये इंसान की बायोलॉजिकल टेंडेंसीज होती है या जैविक प्रवृत्तियाँ होती हैं। जब हमारे अंदर कोई संवेग या इमोशन आता है तो उसके बाद जो हम क्रिया करते हैं उसे मूल प्रवृत्ति कहते हैं। हम मान लीजिए हमारे अंदर कोई इमोशन डेवलप हुआ, उसके बाद हम क्या किस तरीके से रिएक्ट कर रहे हैं या कैसी क्रिया कर रहे हैं उसे हम मूल प्रवृत्ति कहें-, कहेंगे। ये कुछ ऐसी क्रियाएं होती हैं जिन्हें सीखा नहीं जाता, बल्कि ये जन्म से ही हमारे साथ होती है। फॉर एग्जाम्पल, हमें जब भूख लगती है तो हम क्या करते हैं, भूख एक इमोशन है, एक संवेग है, तो जब हमें भूख लगती है तब हम खाना ढूंढने लगते हैं, हम किचन में जाते हैं, देखते हैं कि खाने के लिए क्या है। तो ये चीज़ें हमें करना कोई सिखाता नहीं है, हमें किसी ने सिखाया नहीं कि भूख लगे तो क्या करना है। हमें हमने किसी बुक में ये चीज़ नहीं पढ़ी या हमें ट्रेनिंग नहीं दी गई इस चीज़ की, बल्कि जन्म से ये हमारे अंदर है। ओके, बाय बर्थ ये हमारे अंदर है। तो मूल प्रवृत्तियाँ क्या होती हैं? मूल प्रवृत्तियाँ जन्मजात होती हैं, अर्जित नहीं होती, सीखा इनको नहीं जाता, इनकी कोई पढ़ाई नहीं होती। ओके, एक और एग्जाम्पल से अगर हम इस बात को समझने की कोशिश करें तो आपने चिड़िया को घोंसला बनाते हुए देखा होगा। अब चिड़िया ने कोई इंजीनियरिंग की डिग्री नहीं ली वो घोंसला बनाने के लिए, वो उसकी मूल प्रवृत्ति है, यानी जन्म से ही उसको आता है कि किस तरीके से उसको घोंसला बनाना है और उसमें रहना है। तो ये उसकी मूल प्रवृत्ति है जो जन्म से ही उसके साथ आई है, ये उसकी इंस्टिंक्ट है। ओके, इस तरीके की सारी क्रियाएं कहलाती हैं मूल प्रवृत्तियां। तो मूल प्रवृत्ति के बारे में दो चीज़ें क्लियर हो गई कि ये जन्मजात होती है और दूसरा कि इमोशन के बाद डेवलप होती है, यानी कि पहले संवेग आता है फिर मूल प्रवृत्तियाँ आती हैं, उनके बाद जो क्रियाएं हम करते हैं उसे मूल प्रवृत्ति कहते हैं। ओके, अब करते हैं आगे की बात। अगर हम psychology पढ़ें या पूरे मनोविज्ञान को खंगालें तो मूल प्रवृत्ति की या इंस्टिंक्ट की बात तो कई सारे मनोवैज्ञानिक करते हैं, जैसे कि मूल प्रवृत्ति की या इंस्टिंक्ट की बात जेम्स ने भी की है, बर्ट ने भी की है, लेकिन मनुष्य और जीव जंतुओं के व्यवहार की व्याख्या करने के लिए विलियम McDougall ही इसको बड़े स्तर पर सामने लेकर आए या उन्होंने ये थ्योरी दी। इसलिए विलियम McDougall को मूल प्रवृत्ति का जनक भी कहा जाता है। ओके, अगर हम बात करें विलियम McDougall की, तो विलियम McDougall इस instinct theory के ज़रिए या इस मूल प्रवृत्ति के सिद्धांत के ज़रिए ये बताते हैं कि जो इंस्टिंक्ट है या मूल प्रवृत्तियां हैं ये इंसान के लिए एक प्रेरक का काम करती है, यानी कि उसको मोटिवेट करती है इंसान को कोई काम करने के लिए, ये इंसान के व्यवहार को प्रभावित करती है। तो ये बात उन्होंने साबित करने की कोशिश की है अपनी इस थ्योरी से कि किस तरीके से मूल प्रवृत्तियाँ इंसानों के व्यवहार को प्रभावित करती हैं और किस तरीके से मूल प्रवृत्ति से इंसान मोटिवेट होता है कोई काम करने के लिए। विलियम McDougall ने अपनी इस थ्योरी में कुल चौदह इंस्टिंक्ट या कुल चौदह मूल प्रवृत्तियाँ बताई हैं जो कि किसी न किसी संवेग या इमोशन से जुड़ी हुई हैं, और उन संवेगों की वजह से या उन इमोशन की वजह से इन मूल प्रवृत्तियों का प्रदर्शन इंसान या जानवर करते हैं। इंसान या जानवर में जब कोई इमोशन डेवलप होता है, जब कोई संवेग आता है, तो उसके बाद जो वो क्रिया करते हैं उसको मूल प्रवृत्ति हम कहते हैं, या हम समझ चुके हैं। एग्जाम्पल से अगर मैं इस बात को आपको समझाने की कोशिश करूँ, ये लैंग्वेज आपको थोड़ी डिफ़िकल्ट लग रही होगी, एग्जाम्पल से पूरी बात समझ में आ जाएगी। बहुत आसान सा एग्जाम्पल है। आ, आपने कई बार देखा होगा कि इंसान या ज़्यादातर लड़कियाँ जो होती है वो कॉकरोच से डरती हैं। तो डर क्या हो गया, फियर क्या हो गया, फियर हो गया एक इमोशन हो गया यहाँ पे, ठीक है। कॉकरोच से वो डरती हैं और उस डर की वजह से जब भी वो कॉकरोच देखती हैं अपने आसपास तो कॉकरोच को देख के भाग जाती हैं, चिल्लाकर भाग जाती हैं। ओके, देखा होगा नॉर्मल लाइफ में आपने, बहुत ही नॉर्मली एग्जाम्पल है। तो डर तो हो गया इमोशन उनका, और कॉकरोच को देखकर भाग जाना हो गया उनकी मूल प्रवृत्ति, यानी इस इमोशन की वजह से जो काम उन्होंने किया वो हो गई उनकी मूल प्रवृत्ति, उसको देखकर वो भाग गई। अब इस इंस्टिंक्ट की वजह से या इस मूल प्रवृत्ति की वजह से धीरे धीरे उनका व्यवहार ही कुछ इस तरीके से बन गया कि दूसरे लोग भी पहचानने लगे कि ये लड़की या ये लड़का कॉकरोच से डरता है, ये कॉकरोच देखते ही भाग जाएगा। ओके, तो कुछ इस तरीके से मूल प्रवृत्तियाँ या इंस्टिंक्ट इंसान के व्यवहार को प्रभावित करती हैं विलियम McDougall के अनुसार। ओके, अब हम वो सारी मूल प्रवृत्तियाँ पढ़ेंगे और एक बार में याद करेंगे जो विलियम McDougall ने दी है, क्योंकि ज़्यादातर क्वेश्चन यही आता है कि किस संवेग के साथ कौन सी मूल प्रवृत्ति या कौन सा इंस्टिंक्ट जुड़ा हुआ है और हम कर नहीं पाते हैं। लेकिन कुछ मुश्किल नहीं है, बहुत आसान है, आपको एक बार में याद हो जाएगा, बस वीडियो कंप्लीट देखिएगा। ओके, तो जैसा कि हमने समझा कि हर एक इंस्टिंक्ट या हर एक मूल प्रवृत्ति किसी न किसी इमोशन, किसी न किसी संवेग से जुड़ी हुई है। संवेग जब इंसान के अंदर उत्पन्न होता है तब मूल प्रवृत्ति आती है। ओके, तो अगर इंसान के अंदर एंगर आएगा या क्रोध उसको आएगा किसी चीज़ को ले करके, तब हमें क्या होता है, जब हमें गुस्सा आता है तब कैसी इच्छा होती है, हमारी इच्छा होती है कि हम किसी से लड़ें, युद्ध करने की इच्छा होती है। युयुत्सा इसके साथ मूल प्रवृत्ति जुड़ी हुई है। कोई जब हमें कुछ कह देता है या जब कोई बात हो जाती है, हमें किसी पर गुस्सा आता है या किसी बात पर गुस्सा आता है, तो अब तो हम उस गुस्से को जाहिर करते हैं। ओके, युद्ध करने की हमारी इच्छा होती है, सामने वाले को सुनाने की इच्छा होती है, लड़ाई करने की इच्छा होती है। तो इसके साथ मूल प्रवृत्ति जुड़ी हुई है, इंस्टिंक्ट जुड़ी हुई है, युयुत्सा, जिसका मतलब होता है युद्ध करने की इच्छा या लड़ाई करने की इच्छा। दूसरी मूल प्रवृत्ति है आश्चर्य। आश्चर्य, वंडर। जब किसी नई चीज़ को देखकर हम आश्चर्यचकित होते हैं या कोई चीज़ ऐसी देख लेते हैं जो हमने पहले कभी नहीं देखी, तो उसके बारे में और जानने की हमारी इच्छा होती है, जिज्ञासा पैदा होती है, हमारे अंदर क्यूरोसिटी पैदा होती है कि इस चीज़ के बारे में और हम जानें। ओके, तो आश्चर्य के साथ जुड़ी हुई है मूल प्रवृत्ति जिज्ञासा। इसके बाद आता है नेक्स्ट भय, फियर। इसके बारे में हमने अभी समझा थोड़ी देर पहले कॉकरोच वाले एग्जाम्पल में, दोबारा मैं एक्सप्लेन करने की कोशिश करती हूँ। जब हमें डर लगता है तो हम जिस चीज़ से डर रहे हैं उससे दूर भागने की कोशिश करते हैं। ओके, तो डर जो संवेग है, भय जो संवेग है, इसके साथ पलायन मूल प्रवृत्ति जुड़ी हुई है। अगली है लोनलीनेस या एकांकीपन। जब हम बहुत ज़्यादा लोनली फील करते हैं, बहुत ज़्यादा ऐसा अकेला फील करते हैं, तब हम क्या करते हैं, क्या इच्छा होती है हमारी? हमारी इच्छा होती है कि हम किसी पार्टी में चले जाएं या हम हमारे किसी दोस्त को कॉल कर लेते हैं, दूसरों के साथ जुड़ने की, इंटरेक्शन करने की हमारी इच्छा होती है। तो इसके साथ जुड़ा हुआ है सामाजिकता। जब हम ज़्यादा लोनली फील करते हैं, अकेला फील करते हैं, तो हमारी इच्छा होती है कि हम किसी ना किसी से तो बात करें। अगला है कृति भाव। कृति भाव यानी कि कुछ क्रिएट करने की फीलिंग, कुछ क्रिएटिव करने की फीलिंग। जब जब हमारे अंदर ये फीलिंग आती है कि हम किसी चीज़ की रचना करें, कुछ क्रिएट करें, तभी हम कुछ क्रिएट कर पाते हैं। जो बड़े-बड़े पेंटर्स हैं, ये पेंटिंग बनाते हैं, इनके अंदर पहले फीलिंग आती है ऐसी कि हाँ हम हमें कुछ पेंट करना है या हमें कुछ करना है ऐसा क्रिएटिव, तब जाके ये उसको कर पाते हैं, वो रचनात्मक कार्य को कर पाते हैं। ओके, इसके बाद आता है स्वामित्व या फीलिंग ऑफ ऑनरशिप। जब कोई चीज़ हमारे अधिकार में आ जाती है या किसी चीज़ पे हमारा अधिकार हो जाता है तो हम उसका संग्रहण करने की कोशिश करते हैं। तो स्वामित्व के साथ संग्रहण जुड़ा हुआ है, यानी कि वो चीज़ हमारी है और उस पर हम अपना अधिकार जताने की कोशिश करते हैं, उसका संग्रहण करने की कोशिश करते हैं।
फिर आता है अगला संवेग, भूख। जब हमें भूख लगती है तो हम क्या करते हैं? हम भोजन की तलाश करते हैं। ओके, खाना ढूंढते हैं किचन में जाके कि खाने के लिए क्या बना है, क्या नहीं बना है, या क्या रखा हुआ है, फ्रिज चेक करते हैं बार बार। तो ये कब करते हैं हम? जब हमारे अंदर भूख नाम का संवेग या इमोशन डेवलप होता है। ओके, अगला है मनोविनोद, यानी कि जब हमारे अंदर ये संवेग उत्पन्न होता है, ये इमोशन डेवलप होता है कि हम खुद को किस तरीके से खुश करें, तब हम ऐसी चीज़ों की तलाश करते हैं जो हमें खुशी दे सके, जिनसे हम हंस सकें, जिनसे हम अच्छा महसूस कर सकें। ओके, तो इसके साथ जुड़ा हुआ है लाफ्टर या हास्य, अगर मैं हिंदी में कहूँ। अगला है वात्सल्य। जब माता-पिता के अंदर अपने बच्चे के लिए प्यार उत्पन्न होता है या प्रेम उत्पन्न होता है तो वो क्या करते हैं? तब उनकी जो मूल प्रवृत्ति इसके साथ जुड़ी हुई होती है वो जुड़ी हुई होती है पेरेंटल केयर, यानी कि वो ज़्यादा से ज़्यादा अपने बच्चों का ध्यान रखने की कोशिश करते हैं, उनको प्यार देने की कोशिश करते हैं। ओके, अगला हम देखें तो जब हमारे अंदर आत्म अभिमान का संवेग आता है तब हम गौरव महसूस करते हैं, हमें लगता है कि हम किसी काबिल हैं। ओके, हम कुछ कर सकते हैं। तो आत्म अभिमान के साथ मूल प्रवृत्ति जुड़ी हुई है गौरव। इसी तरीके से आत्महीनता, आत्महीनता भी एक संवेग है, एक इमोशन है। जब हमारे अंदर आत्महीनता आ जाती है, हमें लगता है हम किसी लायक नहीं हैं। सामने वाला अगर हमें कहकर जाता है कि तुम किसी लायक नहीं हो, तुम ये काम नहीं कर सकते, तो हम वो चीज़ एक्सेप्ट कर लेते हैं, हम समर्पण कर लेते हैं उसके सामने कि हाँ हम मैं नहीं कर पाऊँगा। क्यों? क्योंकि हमारे अंदर जो इमोशन उस वक्त होता है, जो संवेग होता है, वो होती है आत्महीनता, इसलिए हम रिएक्ट भी उसी तरीके से करते हैं। अगले की अगर हम बात करें तो अगला है घृणा, हेट। जब किसी चीज़ से हमें नफ़रत होती है तब हमारा मन होता है कि इससे किसी तरीके से छुटकारा पा लें, चाहे वो कोई चीज़ हो, कोई इंसान हो, किसी भी चीज़ से जब हमें घृणा होती है तो हमारा मन करता है कि बस ये हमारी ज़िंदगी से निकल जाए, इससे छुटकारा मिल जाए, इससे निवृत्ति मिल जाए। तो घृणा संवेग के साथ निवृत्ति मूल प्रवृत्ति जुड़ी हुई है। इसी तरह से अगला है, जब हमारे अंदर करुणा का संवेग उत्पन्न होता है तब हम जो मूल प्रवृत्ति करते हैं वो होती है शरणागति। किसी पर दया या रहम का जब संवेग आता है तो हम, हम ये क्रिया करते हैं या ये मूल प्रवृत्ति करते हैं। ओके, और लास्ट है काम। काम के साथ जुड़ा हुआ है संभोग। ठीक है, तो इसी तरीके से ये सारे संवेग के साथ ये मूल प्रवृत्तियाँ जुड़ी हुई हैं। मूल प्रवृत्तियाँ सिंपल वे में वो सारे काम हैं जो हम इमोशन हमारे अंदर आने के बाद करते हैं। कोई संवेग हमारे अंदर उत्पन्न होता है तब जो काम हम करते हैं, जिस तरीके से हम रिएक्ट करते हैं, उनको कहा जाता है मूल प्रवृत्ति।
जो कि सीखी नहीं जाती, जन्मजात होती है। इस थ्योरी की, इस सिद्धांत की कुछ आलोचनाएं भी की गई है, इसको क्रिटिसाइज़ भी किया गया है। किन किन वजह से क्रिटिसाइज़ किया गया है इसको, वो हम देखने की कोशिश करेंगे। पहला क्रिटिसिज्म ये है, पहली आलोचना ये है कि हम जितना भी व्यवहार करते हैं वो सिर्फ मूल प्रवृत्तियों से ही नहीं होता। मूल प्रवृत्ति हमारे व्यवहार का पूरा हिस्सा कवर नहीं कर सकती। ओके, पहली बात तो ये हो गई। और दूसरी बात ये है कि जो motivation लेवल हमें इन इंस्टिंक्ट से मिलता है वो किसी में कम भी हो सकता है और किसी में ज़्यादा भी हो सकता है। अब इसको हम एग्जाम्पल के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आपको किसी ने एक बात बोली जिससे आपको गुस्सा आया, वही सेम बात उस शख्स ने एक दूसरे इंसान को भी बोली। अब आपको इतना ज़्यादा गुस्सा आ गया कि आपने उसको थप्पड़ लगा दिया, जबकि दूसरे शख्स को इतना गुस्सा नहीं आया कि वो थप्पड़ लगा दे, चुपचाप सुनकर और उसको इग्नोर करके चला गया। तो यहाँ पे दोनों का लेवल ऑफ motivation अलग-अलग हो गया। ओके, यानी कि इस बात से ये साबित होता है कि ये जो सेम चीज़ विलियम McDougall ने बताई है, ये जो मूल प्रवृत्तियाँ बताई हैं, ये सभी इंसानों पर समान रूप से लागू नहीं होती। कोई इन मूल प्रवृत्तियों से ज़्यादा प्रेरित हो जाता है और ज़्यादा रिएक्ट कर देता है, जबकि किसी पर इनका बहुत कम असर होता है या बिल्कुल ना के बराबर ही असर होता है। ओके, तो ये कुछ क्रिटिसिज्म है, ये कुछ आलोचनाएं हैं जो इनके सिद्धांत के बारे में की गई हैं। तो ये थी आज की थ्योरी, ये था आज का सिद्धांत। I hope कि आपको समझ आया होगा, वीडियो पसंद आई होगी। If you liked my video please like, share and subscribe. Thank you.